कोरोना वायरस के बढ़ते प्रकोप ने हर क्षेत्र, हर वर्ग के लोगों को काफी प्रभावित किया है। इस दौरान छात्रों की पढ़ाई पर भी काफी असर पड़ा है। हालाँकि सरकार ने ऑनलाइन क्लासेस शुरू करने के आदेश पहले ही दे दिए हैं, जिसके बाद अधिकतर स्कूलों ने ऑनलाइन क्लासेस की शुरुआत अप्रैल महीने से ही कर दी थी। लेकिन अब अनलॉक टू के दौरान जुलाई से शुरू हो रहे सत्र में ऑनलाइन क्लासेस का स्वरूप बदला हुआ नजर आएगा। इसके लिए स्कूल प्रशासन ने छात्रों को बेहतर सहूलियत देते हुए शिक्षकों को अलग से ट्रेनिंग दी है। इस बार स्कूल प्रशासन ने फैसला किया है कि हर क्लास के बाद 10 मिनट का ब्रेक दिया जाएगा, जिससे आँखों को आराम मिले। साथ ही हर क्लास के पहले छात्रों को कोरोना वायरस के प्रति जागरूक किया जाएगा। इससे पहले दो महीने पहले शुरू हुई ऑनलाइन क्लासेस के साइड इफेक्ट भी देखने को मिले थे, जिसमें सबसे बड़ी समस्या अभिभावकों और छात्रों दोनों को आ रही थी, क्योंकि ऑनलाइन क्लासेस के जरिए छात्र लगातार कई घंटों तक मोबाइल के सामने बैठे रहते हैं, जिसकी वजह से सीधा असर आँखों की रोशनी पर भी पड़ रहा था। लगातार तीन से चार घंटा मोबाइल देख कर के पढ़ाई करना छात्रों के लिए आफत बनी हुई थी। हालाँकि अब स्कूल प्रशासन ने बच्चों की मानसिकता और सेहत को ध्यान में रखते हुए कई बेहतर कदम उठाने का फैसला किया है।
हम लोगों ने इस बार नया टाइम टेबल बना दिया है और इसके हिसाब से टीचर्स बच्चों को एक टेन मिनट्स की ब्रेक देंगे तो बच्चों की आइज़ के लिए भी रेस्ट मिलेगी, इनके माइंड के लिए भी रेस्ट मिलेगा, थोड़ा रिलैक्स हो जाएँगे, उसके बाद बच्चे दूसरे क्लास को अटेंड कर पाएँगे। जरूर करेंगे। उनको क्लास स्टार्ट करने के पहले क्यों इनको घर घर में रख के क्लास कर रही हैं उसकी जानकारी दिया जाएगी, क्यों ऑनलाइन क्लास कंडक्ट कर रहे हैं उसकी जानकारी दिया जाएगा, ये घर में बंद क्यों हैं, स्कूल क्यों नहीं आ रहे हैं और अपने आप को क्यों इनको संभालना है, इससे कैसे बाहर आना है और अगर इससे बच के रहना है क्या क्या करना है, क्या खाना है, क्या पीना है, कैसे रहना है, इसके बारे में जानकारी टीचर लोग जरूर देंगे। लोगों ने जो फी रिसीट है उसको प्रिंट किया, जो ट्यूशन फी की है वो बैंक में सप्लाई करवाया और हमारे एम्प्लॉयज़ वहाँ बैठते थे, सब पेरेंट्स को कोई दिक्कत ना आए तो जो भी पेरेंट्स पे करना चाहते थे वो जाते थे और हमने इनको फोर्स नहीं किया है और हम फोर्स भी नहीं करना चाहते क्योंकि सब मुश्किलों मुश्किलों से गुजर रहे हैं इस, इस टाइम पे। तो ये हम चाहते हैं कि जो भी पे करना चाहते हैं पे करें ताकि हम टीचर्स का और जो फोर्थ क्लास एम्प्लॉयज़ हैं जो हमारे संस्था के ऊपर निर्भर हैं उनका सहायता किया जाए।
गौरतलब है कि पहले हुई ऑनलाइन क्लासेस में छात्रों को कई परेशानियों का सामना करना पड़ता था। लगातार तीन से चार घंटा मोबाइल देख करके पढ़ाई करना उनके लिए आफत बनी हुई थी, लेकिन अब नए बदलाव में छात्रों को बेहतर सहूलियत मिलने की उम्मीद है। Punjab Kesari टीवी के लिए प्रयागराज से सैयद रजा की रिपोर्ट।